गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में इतिहास का एक महत्वपूर्ण टॉपिक पूर्वी द्वीपों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, ठीक है। तो जो ये टॉपिक हमने सिलेक्ट किया है ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आपको वीडियो को अच्छे से देखना चाहिए। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोज को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं पूर्वी द्वीपों के हिंदू राज्यों का इतिहास। पूर्वी द्वीप के हिंदू राज्यों में सुमात्रा, जावा, बोर्नियो तथा वाली का उल्लेख किया जा सकता है। सुमात्रा में सबसे प्राचीन हिंदू राज्य श्रीविजय था। सातवीं शताब्दी में यहाँ जयनाग नामक बौद्ध शासन कर रहा था। इत सिंह के विवरण से पता चलता है कि श्रीविजय बौद्ध अनुशीलन का प्रसिद्ध केंद्र था। जावा में कई हिंदू राज्य स्थापित किए गए थे। प्राचीन भारतीय साहित्य में इसे यवन द्वीप कहा गया है। पश्चिमी जावा से प्राप्त संस्कृत लेखों में पूर्णवर्मन नामक राजा का उल्लेख मिलता है जो छठी शताब्दी में यहाँ शासन करता था। जावा के एक प्रमुख राज्य का नाम चीनी ग्रंथों में होलिंग मिलता है, जिसे अनेक विद्वान भारतीय राज्य कलिंग का रूपांतर बताते हैं। इससे ऐसा सिद्ध होता है कि जावा तथा कलिंग के बीच घनिष्ठ संबंध था। आठवीं शताब्दी ईस्वी में जावा, सुमात्रा, मलाया के भूभागों पर शैलेंद्र नामक एक नवीन राजवंश का उदय हुआ। शैलेंद्र ने एक शक्तिशाली साम्राज्य की स्थापना की तथा संपूर्ण पूर्वी द्वीप पर अपना एक छत्र शासन कायम कर लिया। इस वंश के शासक महाराज की उपाधि धारण करते थे। अरब लेखक उनकी शक्ति एवं वैभव की प्रशंसा करते हैं। शैलेंद्र उत्साही निर्माता थे। जावा का बोरोबुदुर बौद्ध स्तूप उनकी कीर्ति का स्मारक है। शैलेंद्र वंश का पतन सुदूर दक्षिण के चोलों के आक्रमण के फलस्वरूप हुआ। इसके पश्चात जावा में जिस नए राज्य का उदय हुआ उसे पूर्वी जवानी राज्य कहा गया है। पूर्वी जावा के राज्यों में कडीरी तथा सिंहसारी प्रसिद्ध हैं। चौदहवीं शताब्दी में यहाँ मजपहित साम्राज्य की स्थापना हुई। पूर्वी जवानी नरेश भारतीय संस्कृति के प्रबल पोषक थे। सुमात्रा तथा जावा के अलावा बोर्नियो तथा बाली भी हिंदू संस्कृति के प्रमुख केंद्र थे। बोर्नियो से कई संस्कृत लेख मिलते हैं जिनमें मूल वर्मा नामक हिंदू शासक का उल्लेख मिलता है।
अभिलेखों से यह स्पष्ट हो जाता है कि बोर्नियो के अधिकांश निवासी ब्राह्मण थे तथा वहां भारतीय संस्कृति का व्यापक प्रचार प्रसार था। छठी शताब्दी के पूर्व ही बाली में भी हिंदू उपनिवेश स्थापित किया जा चुका था। चीनी साहित्य से पता चलता है कि यहाँ का राज परिवार कौडिन्यकुल से संबंधित था। इत्सिंग के विवरण से पता चलता है कि बाली बौद्ध धर्म का प्रसिद्ध केंद्र था। तो देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने पूर्वी जो राज्य हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से आपको अन्य और भी वीडियो मिलेंगे जो एग्जाम में आपकी बहुत हेल्प करेंगे, इसलिए बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।